Hello friends, welcome to my YouTube channel Shashi Sanskrit. आज के वीडियो में हम देखेंगे EVS practice set first. Video को पूरा देखिएगा। देखते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। वायु, तालाब, जल, मृदा। पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है तालाब। ऑप्शन बी राइट है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, कौन जीवी कारक नहीं है? पेड़ पौधे, जंतु, सूक्ष्म जीव, चट्टान। चट्टान जीवी कारक का उदाहरण नहीं है, बाकी तीनों ऑप्शन जीवीय कारक के उदाहरण हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, अधिकतर पेड़ पौधे पाए जाते हैं। अधिकतर पेड़ पौधे स्थलमंडल में पाए जाते हैं। ऑप्शन ए राइट है। क्वेश्चन नंबर फोर, अन्य मत जंतुओं पर जीवन निर्वाह करने वाले प्राणी को कहा जाता है। ऑप्शन सी राइट है, scavenger. Question number five, CNG संक्षिप्त रूप है। सीएनजी का फुल फॉर्म क्या है? तो ऑप्शन बी राइट है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः, निम्न में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था पूरे विश्व में पर्यावरण सुरक्षा को देखभाल करती है? ऑप्शन ए राइट है, W W F. Question number सात, कीटनाशकों से अत्यधिक इस्तेमाल से होगा। कीटनाशक के अत्यधिक इस्तेमाल से क्या होता है? वायु प्रदूषण होता है। ऑप्शन ए राइट है। क्वेश्चन नंबर आठ, लवण जो जल का अवशोषण करता है कहलाता है। क्या कहलाता है? तो ऑप्शन ए राइट है, हाइड्रोस्कोपिक लवण कहलाता है। क्वेश्चन नंबर नौ, पारिस्थितिकी तंत्र एवं प्राकृतिक अधिवासों का संरक्षण तथा उनके प्राकृतिक वातावरणों में प्रजातियों का जीवन सक्षम जनसंख्या का रख रखाव एवं प्रतिप्राप्ति के लिए प्रयुक्त पद है। ऑप्शन बी राइट है, स्वस्थानीय संरक्षण। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस, निम्न में से कौन विश्व ऊष्मायन का कारण है? ऑप्शन सी राइट है, वायु प्रदूषण। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, महासागर पृथ्वी पृष्ठ के अधिकांश जगह आवृत किया है जो है लगभग। ऑप्शन डी राइट है, अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर बारह, निम्न में से कौन वायु प्रदूषण का एक उदाहरण है? वायु प्रदूषण का एक उदाहरण क्या है? धुआँ एवं कुहासा, वाहनों से निकलने वाली गैस, जलती लकड़ी या चारकोल से निकलनी गैस, निकलती गैस, ये सभी हैं वायु प्रदूषण के उदाहरण। क्वेश्चन नंबर तेरह, भारत तथा दूसरे देशों में प्रदूषण को रोकने के लिए बनाए गए नियम का प्रयोग करता है। प्लास्टिक के थैले, ऑप्शन बी राइट है। क्वेश्चन नंबर चौदह, विश्व ऊष्मायन के लिए निम्न में कौन एक कारक है? ऑप्शन ए राइट है, वाहनों से निकलने वाली गैस। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, धातु में प्रस्तर किसे कहा जाता है? ऑप्शन सी राइट है, मेटालाइट को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वे अवशोषण कर लेते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण कर लेते हैं, ऑप्शन बी राइट है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भूकंप मापा जाता है। ऑप्शन डी राइट है, रिएक्टर पैमाने पर। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, महासागरों में जल स्तर वृद्धि का कारण है। ऑप्शन ए राइट है, ध्रुवीय प्रदेशों में बर्फ का पिघलना। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, हवा में उपस्थित ऑक्सीजन का प्रतिशत है लगभग। ऑप्शन डी राइट है, इक्कीस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर बीस, परम तापक्रम पैमाना कौन सा है? ऑप्शन सी राइट है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, प्रकाश संश्लेषण संपादित होता है। किसमें संपादित होता है? तो सभी पेड़ पौधों में संपादित होता है। ऑप्शन ए राइट है। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।